नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ जो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती 2016 में जो आबकारी सिपाही के फॉर्म पड़े थे, उनका रिजल्ट जारी हो चुका है, ठीक है। अगर आपका भी फॉर्म पड़ा था और आपको रिजल्ट देखना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जिस किसी ने फॉर्म डाला था उसका रजिस्ट्रेशन नंबर भी खो चुका है, तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे देखेंगे, तो इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पे जाना है मुझे सरकारी रिजल्ट में। जैसे ही सरकारी रिजल्ट पे मैं क्लिक करता हूँ, ये सरकारी रिजल्ट की वेबसाइट पर पहुँच जाता हूँ। उसके बाद मुझे क्या करना है, यहाँ पर देखिए रिजल्ट्स में शो कर रहा है UPSSSSC Excise Constable 2016 result. बस इसी पे सिंपल मुझे क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं क्लिक करूँगा और नीचे आऊँगा, यहाँ पर मैं देखूँगा डाउनलोड रिजल्ट लिख के आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे डाउनलोड रिजल्ट लिख के आ रहा है ये, तो इसने मुझे ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुँचा दिया। यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है, डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है और जेंडर और कैप्चा कोड, ठीक है। तो मेरे पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो मैं कैसे चेक करूँगा, चलिए वो बताते हैं। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, डायरेक्ट उसी वेबसाइट पे आना, सरकारी रिजल्ट वाली पे, और यहाँ पर देखिए सबसे नीचे मुझे आना और ये दिखा रहा है फाइंड रजिस्ट्रेशन नंबर। बस सिंपल इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर उस कस्टमर का नाम डालना है, यहाँ पर उसके फादर्स नाम डालना और डेट ऑफ बर्थ और वेरिफिकेशन कोड डाल के सबमिट कर देना है। जैसा कि मैं सर्च कर रहा हूँ, ठीक है। देखिए जैसा कि यहाँ पर मैंने सारी डिटेल फिलअप कर ली है, मैं सर्च ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करता हूँ और ये देखिए हमारा सर्च होके बता रहा है, यानी कि टू रिकॉर्ड्स फाउंड, यानी कि दो फॉर्म इसमें पड़ चुके हैं, ठीक है। तो चलिए इस पर कट करता हूँ। अब मैं नीचे स्क्रॉल करता हूँ और देखता हूँ कौन सा रजिस्ट्रेशन नंबर आया है। तो देखिए इस पेज को मैंने नीचे स्क्रॉल किया, यहाँ पर मुझे बता रहा है कि एक फॉर्म ये पड़ा था, एक फॉर्म ये पड़ा था, ठीक है। तो ये रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया। मैं इस रजिस्ट्रेशन नंबर को कॉपी करूँगा और कॉपी करने के बाद मैं वापस चला जाऊँगा उसकी वेबसाइट पे, ठीक है। जैसे ही मैं रिजल्ट पे यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करूँगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालूंगा और जेंडर और उसके बाद कैप्चा कोड, इसके बाद हमें रिजल्ट शो कर जाएगा, ठीक है। आई होप, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।